हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी moong dal ke laddu. वैसे तो laddu बनाना और खाना सभी को पसंद है, चाहे वो बेसन के laddu हो, सूजी के हो या मोतीचूर के हो। आज हम बनाएंगे moong dal ke laddu जो कि एकदम सॉफ्ट दानेदार मुंह में घुल जाने वाली बनकर तैयार होती है। और इन लड्डुओं की सबसे खास बात यह है कि इसे बनाने में हमें सिर्फ दो तीन चीज़ों की ही ज़रूरत होती है और बहुत ही स्वादिष्ट laddu घर पे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए आज की हमारी ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पर moong dal ke laddu बनाने के लिए हमें चाहिए मूंग दाल। यहाँ पर हमने एक कप मूंग की दाल ली है। मूंग की दाल को आप घर की कोई भी नॉर्मल कटोरी से माप कर भी ले सकते हैं। इस तरीके से ये देखिए बराबर करके आप वन बाउल मूंग दाल ले लें और इसको हमें भिगोना नहीं है। moong dal ke laddu दो तरीके से बनाए जाते हैं, भिगो कर भी और बिना भिगोए। तो आज हम बिना भिगोए moong dal ke laddu बनाने वाले हैं। तो इस तरीके से दाल को हमें अच्छे से तीन चार पानी से धो लेना है ताकि दाल के ऊपर लगे जो भी डस्ट हो वो अच्छे से धुलकर दाल साफ हो जाए। तो इस तरीके से मैं इसको जो है तीन चार पानी से अच्छे से धो लूँगी और उसके बाद छन्नी में हम इसे छान कर रख देंगे ताकि दाल का जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो अच्छे से निकल जाए और दाल को हमें भुनने में आसानी हो। तो इसे हम रख देते हैं और यहाँ पर हम पैन में डालेंगे एक टेबलस्पून घी और घी को पैन में चारों ओर इस तरीके से फैला देंगे ताकि जब हम दाल डालें तो दाल चिपके ना पैन से। तो इस तरीके से फैलाने के बाद इसमें हम धुले हुए मूंग की दाल डाल देंगे और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें भूनना है इस तरीके से उलट पुलट करते हुए, जब तक कि दाल का जो कच्चापन है वो ना चला जाए और दाल भुनकर क्रंची ना हो जाए। तो इसी तरीके से लगातार जो है उलट पुलट करते हुए दाल को भुनेंगे, नहीं तो दाल जो है नीचे से जल जाएगी और इसका कलर चेंज हो जाएगी। लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें दाल को भूनने में कम से कम बारह से पंद्रह मिनट लग जाएंगे। दाल जब अच्छे से भून जाए तब हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरीके से चलाते हुए दाल को भूनते हुए पूरे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। दाल अच्छे से क्रंची हो गई है और अच्छे से भून भी गई है। तो यहाँ पर इससे ज़्यादा अब हम इसे नहीं भूनेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको हम नीचे उतार लेंगे और दाल को हम ठंडा होने देंगे। जब दाल ठंडा हो जाए तब हम इसे जार में डालेंगे और इसका हम पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पर दाल ठंडी हो गई है, इसको हम जार में डाल देंगे इस तरीके से। इस तरीके से सारे दाल को हमें जार में डाल देना है और उसके बाद इसका एकदम बारीक सा हम पाउडर बनाएंगे। हम दरदरा यहाँ पर नहीं रखेंगे, इसका एकदम फाइन सा जो है पाउडर बना लेंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए एक चिकना सा जो है हमें इसे पीस कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इसे जो है एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ ये पिसे हुए दाल को।
ये हमारा मूंग दाल का जो है पाउडर रेडी हो चुका है। इसे हम रख देते हैं और चलते हैं अपने अब नेक्स्ट प्रोसेस में। अब यहाँ पर वापस से उसी पैन में हम ऐड करेंगे दो टेबल स्पून melon seeds, जिसे मगज़ के दाने भी बोलते हैं। इसे हम ऐसे ही ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसे हम लड्डुओं में मिलाएंगे। आप चाहे तो लड्डुओं में ड्राई फ्रूट भी मिला सकते हैं, काजू, बादाम, पिस्ता जो भी हो, आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड करके लड्डू बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से जब ये चटकने लगे और ये फूल जाए तब हम यहाँ पर इसे जो है एक प्लेट में निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसे जो है प्लेट में निकाल लिया है। इसे रख देते हैं और वापस से इसी पैन में हम ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून भरकर घी। और घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगी, इसमें हमने जो अभी मूंग दाल का पाउडर बनाकर रखा है वो सारा जो है हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, आप चाहे तो यहाँ पर लड्डुओं के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए दो टेबल स्पून बेसन भी डाल सकते हैं घी में, इससे लड्डुओं का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पर बस इसे ऐसे ही मिक्स करूँगी। ये देखिए, तो यहाँ पर अभी आपको जो है ये काफ़ी ड्राई लग रही होगी, ऐसा लग रहा होगा कि इसमें और घी ऐड करनी चाहिए, लेकिन हम इसमें ज़्यादा घी ऐड नहीं करेंगे, ऐसे ही हम इसे भूनेंगे। मूंग दाल को हमने पहले ही रोस्ट कर लिया है और जो भी थोड़ा बहुत कच्चापन होगी दाल में तो वो अभी हम इस तरीके से घी में भून लेंगे। ज़्यादा घी डालने से मिक्सचर जो है गीला हो जाती है और फिर बाद में लड्डू बनाने में बहुत ही दिक्कत होती है, लड्डू गोल गोल नहीं बनते हैं, चपटे बन जाते हैं। तो हम इसे ऐसे ही रोस्ट करेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप बाद में लड्डू बनाते वक्त घी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसी तरीके से लगातार चलाते हुए 10 से 15 मिनट के लिए फिर से हम इसे भुनेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तेज़ आंच पे हमें इसे नहीं भुनना है, नहीं तो इसमें एक कड़वापन सा जो आ जाएगा जिससे लड्डुओं का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। तो हमें इसे इसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पे ही भुनना है जब तक कि दाल का जो कच्चापन है पूरी तरीके से चला ना जाए और दाल में अच्छी सी भुनने की खुशबू ना आने लगे। तो यहाँ पर बस इसी तरीके से लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे भुनेंगे और धीरे धीरे आप देखेंगे कि दाल का जो कलर है हल्का सा गोल्डन कलर में आपको दिखने लगेगा, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, और इसमें बहुत ही अच्छी सी दाल के भुनने की खुशबू भी आने लगी है। तो इससे ज़्यादा हम दाल को नहीं भुनेंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, आधा कप दूध जो है थोड़ा थोड़ा करके हम डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो अभी हमने यहाँ पर वन फोर्थ कप मिल्क लिया है। ये डालने के बाद हम वन फोर्थ कप मिल्क और लेंगे। इसी तरीके से हमें टोटल जो है आधा कप यहाँ पर दूध मिलाना है और इसे मिक्स करना है। इससे जो है दाल का टेक्सचर दानेदार हो जाएगा। अगर लड्डुओं को लंबे समय तक स्टोर करनी है आपको तो आप यहाँ पर दूध की जगह पर पानी का इस्तेमाल कीजिएगा। आप यहाँ पर दूध की जगह पर मिल्क पाउडर या मावा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे लड्डुओं का जो टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो बस इसे हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर देना है और इस मिश्रण को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से सारे मिश्रण को अच्छे से बाउल में निकाल लेना है। अब हम इन लड्डुओं में मिठास के लिए ऐड करेंगे 1 cup boora tagar जिसे बोलते हैं। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप बूरा की जगह देसी खांड भी ले सकते हैं या फिर आप चीनी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बूरा से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा लड्डुओं में और लड्डुओं का टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा बेहतर आएगा। तो यहाँ पर बूरा का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर पहले मैं 1 cup बूरा ऐड कर रही हूँ और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और ऐड करूँगी। और इसी के साथ मैं यहाँ पर फ्लेवर के लिए 1 चम्मच इलायची का पाउडर डाल दूँगी और हमने जो melon seeds रोस्ट करके रखे थे वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप लड्डुओं में ड्राई फ्रूट भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं कटे हुए, अगर आपको ड्राई फ्रूट ऐड करने हो तो। तो इन सभी को अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है और अब हम इसे हाथों से इस तरीके से रब करते हुए मिलाएंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो सके। ये देखिए, और इस स्टेज पे आप मिश्रण को थोड़ा सा चेक जरूर कर ले, अगर मीठा कम लग रही हो तो आप इसमें और भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको मीठा रखना है। तो मुझे यहाँ पर मीठा थोड़ा सा कम लग रही थी तो मैं यहाँ पर 1/4 cup बूरा और ऐड कर दी हूँ और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा जो मिश्रण है अब laddu बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा सा जो है आपको हाथों में मिश्रण लेना है, इस तरीके से दबाते हुए आपको लड्डुओं का शेप देना है। ये देखिए इजीली इससे जो है laddu बन रही है, गोल गोल एकदम laddu बनकर तैयार होगी और एकदम दानेदार ये laddu बनकर तैयार होगी, बिल्कुल भी चपटे नहीं बनेंगे। तो इसी प्रकार से सारे मिश्रण से हम laddu बनाकर तैयार करेंगे। अगर लगे कि आपका जो मिश्रण है वो ठंडा हो गया है या फिर laddu नहीं बन पा रही है तो आप यहाँ पर 1-2 टेबलस्पून मेल्टेड घी ऐड कर सकते हैं और उससे laddu बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमारे इजली बन रहे हैं, देख सकते हैं। इसी प्रकार से सारे बचे हुए मिश्रण से हम लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लेंगे। इन लड्डुओं को आप एयर टाइट जार में बाहर ही स्टोर करके 15 दिनों तक खा सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें दूध का इस्तेमाल किया है। दूध की जगह पर अगर आप पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आप इन लड्डुओं को 1 महीने तक रखकर खा सकते हैं। तो देखिए इसी प्रकार से सारे बचे हुए मिश्रण से हमने laddu बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से प्लेट में लड्डुओं को हम सर्व कर लेंगे। देख सकते हैं एकदम गोल गोल laddu जो है बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल भी चपटे laddu बनकर तैयार नहीं होंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, आज की हमारी ये स्वादिष्ट moong dal ke laddu बनकर तैयार हो चुके हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम सॉफ्ट दानेदार मुंह में घुल जाने वाले laddu बनकर तैयार हुए हैं। और आप इसे फ्रीज़ में स्टोर बिल्कुल भी ना करें, आप इसे बाहर ही स्टोर करके खा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.